Mission Shikshan Samvad, दैनिक_नैतिक_प्रभात, दिनांक 5 जुलाई वर्ष 2024, दिन शुक्रवार, बाल कहानी नशा_मुक्ति। तो आइए सुनते हैं आज की बाल कहानी नशा_मुक्ति। रामपुर नामक गाँव में सेवाराम नाम का एक व्यक्ति रहता था। सेवाराम का एक बड़ा भाई मेवाराम था। दोनों परिवार एक साथ खुशी-खुशी से रहते थे। दोनों भाइयों के एक-एक पुत्र थे। उनके नकुल, सहदेव नाम थे। दोनों भाई उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए शहर से बाहर चले गए थे। दोनों ही खूब मेहनत करके पढ़ाई कर रहे थे। एक दिन नकुल, जो बड़े भाई मेवाराम का बेटा था, अपने दोस्तों के कहने पर बाहर घूमने के लिए चला जाता है, लेकिन देखता है कि वहां पर सब लोग नशे की चीजें ले रहे होते हैं। ये लोग नकुल को भी नशा करने के लिए दबाव बनाते हैं, लेकिन नकुल ने नशा लेने से साफ मना कर दिया। तभी एक मित्र को शरारत सूझती है और नकुल को धोखे से नशे की चीज खिला देता है। नकुल नशे की हालत में कॉलेज आ जाता है। जैसे ही कॉलेज की प्रधानाध्यापक को पता चलता है तो वह उसे पास बुलाकर सारी जानकारी लेते हैं और जिन बच्चों ने खेल-खेल में ऐसा किया था सभी को उनके माता-पिता के साथ बुलाकर सारी शिकायत करते हैं। सभी ने उन व्यक्तियों के नाम बताए जिन्होंने उन्हें नशे की आदत डलवाई थी। पुलिस के साथ मिलकर उन सभी व्यक्तियों को जेल में डाल दिया जाता है। संस्कार संदेश, किसी ने कहा है कि नशा नाश की नसेनी है। बच्चों, आज की बाल कहानी की लेखिका हैं अंजनी अग्रवाल, सहायक अध्यापिका, उच्च प्राथमिक विद्यालय सेमरुआ, सरसौल, कानपुर। कहानी वाचक नीलम भदौरिया, कंपोजिट विद्यालय पहरवापुर, विकास खंड मलवा, जनपद फतेहपुर। तो बच्चों, आज की बाल कहानी आपको कैसी लगी? कमेंट बॉक्स पर लिखना मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आपके आसपास कोई नशा करता है, छोटे-छोटे बच्चों को नशे का आदी बनाने का प्रयास करता है, तो अपने अभिभावकों को भी बताइएगा, अपने शिक्षकों को भी बताइएगा। तो बच्चों, कल फिर मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। धन्यवाद।